हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Jharkhand GK 99। दोस्तों फिर से एक नया नोटिस आ चुका है आपका Jharkhand J S S C CGL के रिगार्डिंग। फिर से आपका नया एग्जाम डेट घोषित किया जा चुका है। पहले जो आपका एग्जाम डेट था आपका 14 और 15 अक्टूबर को था, लेकिन उसका टाइम आपको फिर से चेंज कर दिया जा चुका है, संशोधित किया जा चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका नोटिस आया था आपका यहाँ पे कल आया था रात में, यहाँ पे आपको दिखाई देगा 27 सितंबर 2023 को रिलीज किया गया। आप इस नोटिस को ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, मैं उसका आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले आपका झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा रिलीज किया गया है। विज्ञापन संख्या यहाँ पे आप देख सकते हैं JSSC CGL का है। और यहाँ पे देखिए झारखंड सामान्य योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023, आवश्यक सूचना संख्या आपका ये 6 है। चलिए नीचे में देखते हैं नोटिस में कितना तारीख को दिया गया एग्जाम फिर से। तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा सूचना। तो आयोग द्वारा आगामी प्रस्तावित झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 की पूर्व निर्धारित संभावित तिथि अपरिहार्य कारणों से निम्न रूपेण संशोधित की जाती है। और यहाँ पे आपको दिखाई देगा संशोधित करने के बाद यहाँ पे देखिए परीक्षा का तिथि कितना दिया गया है, 16 और 17 दिसंबर को। 2 तारीख पहले भी था, फिर से आपका 2 दिन में लिया जाएगा। 16 दिसंबर और 17 दिसंबर को आप यहाँ पे देख सकते हैं, यानी आपका 2 महीना आगे हो जा चुका है। पहले अक्टूबर में होने का बात था 14 और 15 अक्टूबर को, इस बार कर दिया 16 और 17 दिसंबर महीने में, यानी अभी से फिर आपको 2.5 महीने का टाइम मिल गया। उसके बाद यहाँ पे देखिए नीचे में चले देखते हैं, तो यहाँ पे दिया गया आपका नोटिस, फिर से देख लेते हैं क्या दिया है। परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु प्रवेश पत्र डाउनलोड करने का लिंक का प्रकाशन तथा सब्सक्राइब की सुविधा हेतु आयोग कार्यालय में आवेदन समर्पित करने संबंधी सूचना आयोग के आधिकारिक वेबसाइट, आप वेबसाइट इतना में लॉगिन करके इसे डाउनलोड भी कर पाएंगे। जो नोटिस आया है W W W dot J S S C dot nic dot in, इसमें आप लॉगिन करेंगे तो झारखंड का ऑफिशियल वेबसाइट आएगा, वहाँ से आप कोई भी सूचना जो झारखंड का संबंधित एग्जाम से है वहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों फिर से आपका टाइम बढ़ चुका है। तो यही था आपका नोटिस आज का। और दोस्तों एक चीज़ और, अगर आपको एग्जाम डेट बढ़ गया है, आप सोच रहे हैं फिर से एग्जाम कैंसिल हो गया ऐसा सोच रहे हैं और तैयारी में लूज कर देते हैं, तो ऐसा गलती से नहीं कीजिएगा, क्योंकि सिलेक्शन इसमें आपका नहीं होने वाला है अगर इस तरह से करते हैं। क्योंकि इसमें आप लोग जानते हैं वैकेंसी लगभग 10 लाख करीब अप्लाई हुआ है और सीट मात्र 2000 है, इसलिए फाइटिंग बहुत है। इसलिए आपको दिन रात एक कर देना पड़ेगा, मेहनत में एरी चोटी एक कर दीजिए, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। ऐसा नहीं सोचिए आपकी एग्जाम कब होगा कब होगा, एग्जाम के बारे में आप छोड़ दीजिए, निश्चिंता हो जाइए, आप सिर्फ अपना तैयारी में फोकस रखिए। भले इसका एग्जाम अभी नहीं हुआ है, 2 महीना बाद का फिर टाइम दिया गया है, फिर हो सकता है आपका 2 महीना और बढ़ा दे, लेकिन आपको इसमें हमेशा लगे रहना है कि जब भी इसका एग्जाम ले तो मेरा सिलेक्शन होना ही चाहिए। आपको ये हमेशा फोकस रखना पड़ेगा कि एग्जाम अभी 2 महीना बाद नहीं हुआ, फिर डेट बढ़ गया, तो बढ़ने दो, कितना बढ़ेगा। आपको अपना तैयारी में 100% कॉन्फिडेंस रहना चाहिए कि जब भी एग्जाम ले तो मेरा सिलेक्शन होना ही चाहिए। तो दोस्तों यही था जानकारी, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.